जीत का सिर्मोर सजने के बाद भी कॉंग्रेस की भाग दोड़ कम नहीं हुई है अब शिमला मेरपद के लिए दिल्ली तक की मेरथॉन चल रही है पहले मुख्यमंत्री दिल्ली पहुँचे फिर प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंग और फिर शिमला नगर निगम के अब्जर्वर तेजिंदर बिट्टू जिनके बीच मन्थन हुआ कि शिमला का मेर कौन होगा बैठक के बाद सूरिया समाचार से खास बाचीत में कौंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने बताया कि पार्टी ने तै कर लिया है मेर या डिप्टी मेर के में से एक पद महिला पार्शद को दिया जाएगा यानि पार्टी महिलाओं को उनकी बंपर जीत का इनाम देने के लिए तैयार है इसके साथ ही प्रदिभा सिंग ने ये भी साफ किया कि उमीदवारों को लेकर पार्टी में ना कोई असमन जस्य है ना कोई तनाम लेकिन शिमला से दिल्ली तक की लंबी दोड को देखकर प्रदेश अध्यक्ष के दावों पर यकीन कर पाना थोड़ा मुश्किल है शिमला के नाय मेर के लिए शिमला वासियों को और कितना इंतजार करना होगा इस सवाल पर प्रतिभा सिंग ने बेज जग बताया कि हफते भर में पार्टी मेर के नाम का एलान कर देगी कॉंग्रेस हर बार की तरह बगैर जल्द बाजी किये पूरी तसलिबक्ष तरीके से हर पहलू पर विचार कर रही है ताकि मेर की कुरसी का खेल पार्टी की पावर को कमजोर करने की बजाए नई मजबूती दे सूरिया समाचार के लिए डिल्ली से विने सिंग की रिवोड़